आप सभी का स्वागत है इंडिया गेमिंग में मैं हूँ एक एंट 22 और हम के रहे हूं स्टेट सर्वाइवल हार्टकोर सर्वाइवल तो पिछले भाग में हमने छोटा सा हमारा हाउस बनाया था एक नदी के किनारे और हमने बहुत साही चीजे बना लिए हमने एक एक सीक्रेट चेस्ट मिला था उस मेंसे हमने एक आयन इंट मिला है और हमने उससे बनाए एक फॉर्निस जो कبح हमारे भी काम आ रहा है बहुत यह रहा लिके आभी मुने इस में कुछ डाला नहीं bistar nom Technologies क्युक् with वो भी मनाना है, मिल भी मनानी है, देखते हैं, यह रही देखें, मिल स्टोन, हैंड क्रैंक और मिल स्टोन बनाना है, तो यह आसान है, इसे हम पहले बना लेते हैं, जब तक हमारी जो रात है, वो कम्प्लीट हो जाएगी, हैंड क्रैंक, ओके, हैंड क्रैंक यह रहा, इसके ल रहते हैं स्टिक्स और स्लाब्स देखें बंद पाती है कि नहीं कियर्स नहीं कि वाइनाट कि अधिके चलिए मैं इसको क्राफ्टिंग टेबल पे बना के देखता हूं मैंने काफी सारे वह बना लिया है क्या कहते हैं और शीर्ट स्टोंज यह रहे कियर और बना लेते हैं चार और क्योंकि हमें सैग मेल भी बनानी है कुड़ के कबल स्टों और दो स्टिक्स ऐसे अब स्टों मेरे पास पड़े हैं के कि गेर यहां पर स्टिक्स कहां गई कि देखें ओके आगया नाइस तो हमने क्रैंक बना लिया अब हमें मेल बनानी है ओके इसके बाद हमें चाहिए है इट कॉबल स्टोंज और मेरे पास कॉबल स्टोंज है नहीं भी इतने हैं माबल्स रखे हुए हैं तो हमें कलेक्ट करना पड़ेंगे तो चलिए मैं सोता हूं और सुबह फिर हम को कि मॉंस्टर्स निया बाई एक जॉंबी जो है हमारे खर के बाहरी गुम रहा है लो तेर बारी देखे मोव्मेंट कैसा चलता है वो पुरा इसका जवसर है उसे लटका कर कि अब वी कांट स्लीप हमें देखना पड़ेगा कि कोई आसपास वो तो नहीं है किसे अटैक करें ब्रूकन अवी जा रहा है दूर ओके नाइस हमें सीड बताना था ओके तो मैं आपको सीड बता देता हूं इसका यह रहा इसका सीड देख लीजिए आप मुझसे कमें चेक्शन में पूछ रहे थे कि सीड क्या है और आपको डाउनलूट करना है तो आप सको देख सकते हैं कैसे डाउनलूट करते हैं मैंने लिंक देखे रखी जैसमें और राइटी सुबह हो गई है तो सबसे पहला हम काम कर तो इससे हम प्लांट कर सकते हैं सीट तो मुझे हम्प सीट प्लांट करने हैं तो कहां पर करें यह जगह सही है वन तो थ्री फोर फाइफ के नाइस और हम सीट हम सीट हम सीट हम सीट भी काफी सारे आगा है तो इसे भी ओ यह रहा है का इने भी लगा देता हूं मैं लग गए गुड यह हमारा न्यूट्रिशन बार है जिसे कि आप देख सकते हैं वेजिटेबल ट्रोटीन ग्रेन फूट अभी हम खारें तो हमारी जो टाइट है फूट पर वह भी जादा बता रहा है चलिए हमारा यह तो लग गया है एक टॉर्च भी लगा देता हूं मैं यह कि हम पर गुड अब हमें इंतजार करना है कि यह कब बड़ी होगी और हमें बनाना एश भी तो शमल टरी के लिए मैंने इकते करके रखी है चीजसे ना जो क्या बनाना था हूं को शिर्ड प्रिक्ष से ऑखेटू सबसे पहले हम बनाते हैं शियर्ड टंक नहीं यह नहीं था हम बुक में देखते हैं क्या बनाना है हमको सबसे पहले स्मेल्टरी स्मेल्टरी कंट्रोलर के यह रहा ओके इजी है और मैं इसमें से निकाल लेता हूं यह हमारा कंट्रोलर बन गया इसके बाद हमें बनाना है एक है टैंक अ फासक्र बनाना है फासट श्याइद है ओके यह बन गया हमारा फासट गुड यह नहीं ऐाप रखे अब हमें बनाना exemple इसको बनाते हैं कितना चार आपको ऐसे जमाना पड़ता है तो 1234 हम काफी सारी बना लेता है देखते हैं कितनी आती फोर आई है ठीक है इसे भी इंक्लूट करके एक और चलिए ब्रिक्स हमारी हो गया यह भी कंप्लीट हो गया है शियर टैंक चाहिए हमको टैंक के लिए हमें क्या बनाना है टैंक कि यह रहां टैंक ऐसे बनता है ठीक है अब कास्टिंग टेबल कास्टिंग कास्टिंग टेबल कैसे बनता है कास्टिंग टेबल और कास्टिंगन बेसं गई के यह अगई हमारा कास्टिंग टेबल भी अब लास्ट चीज़ बच्चरि अमारे समेल्ट करीड र्रेड्रेंट डी आर ए आई एन ड्राइन हमें बनाना है ओके इजी इजी है तो शायद हम ब्रिक्स और बना सकते हैं ओके हमारा ड्रेन भी आ गया है और हमारी स्मेल्टरी इंप्लीट हो जाएगी अब अब हमें इसे लगाना है उपस सारी अब हमें इसके लिए जगर ढूलनी पड़ेगी केम कहां बनाएं से कहां लगाएं क्वेस्ट कंप्लीट है स्मेल्टरी देखें हमें कुछ मिला है क्या है रवाट क्वेस्ट अपडेटेड नहीं कुछ नहीं मिला है डॉन ओके हाट पाट गुड़ तो कहां पर बनाएं मैं सोच रहा हूं कि इस जगह पर बनाते हैं यह सही जगह रहें कि इसको रखने के लिए तो मैं इसमें से यहां पर घास हटा देता हूं हमें और हम फूल्ड मिला है इस पेड़ को काटे क्या नहीं काटते हैं यहां पर बनाता हूं मैं चार बाचार की बनाने सोच रहा हूं इसे तो कैसे बनाए एक नीचे लगती है चार और उसके आसपास 1234 इसके बाद हमें चाहिए आगे ड्रेन इसमेल्टरी ड्रेन इसके नीचे भी लगाते हैं क्या यहां पर फॉसेट इसके अंदर इसके बाद कास्टिंग टेबल इसके नीचे इसमेल्टरी कंट्रोलर यहां पर शेयर टैंक यहां पर और ब्रिक यहां पर हमें और ब्रिक चाहिए रहेगी शायद मैं सही बना रहा हूं या फिर गलत 1 2 3 4 1 2 3 तीन और चाहिए ब्रिक्स और मैंने सारे इंग्रीडियन्स है मेरे पास इसके सैंड और यह दिखिए अब मैक्सिमम निकाल लेते हैं ठीक है नॉइस है कितने बना सके हम पांच छे छे ठीक है अल्राइडी च्यू एं इसे गुट टो पुट है हो गई है क्या बन गई है देखे हाश देखे स्टार्ट हो गई है यहां पर हमने यहां लगनने शुरू हो गई है अब हमें सिफ लावा चाहिए ताकि हम इसमें कुछ डाल सकें और तो हमारी स्मेल जरी बन गई हैं में 4x4 की बनाई है से नॉइस और यहां से हम ड्रीन कर सकते हैं इसके अंदर यह बेसिक मॉडल है हमारा ड्रीन का अब मिझे टॉचिस चाहिए लाकि मैं लाइट अप कर सकूं इसको आज-पास यहां पर एक लगाते हैं किसके सामने किड तो शलिए हमारा जो वो था वो कंप्लीट हो चुका है यह रहा अब्जेक्टिव कंप्लीटेड ओके तो हमें मिल स्टोन बनाना है उसके लिए हमें चाहिए थोड़े काबल स्टोन्स फ्लिंट है हमारे पास सिक्स तो मैं एक वो तो बना ही सकता हूं क्या कहते हैं पैटन चेस्ट मैं यह रहा पिखेड के देखें गुड़ बाइंडिंग स्टिक स्टिक से बन जाएगा क्या वुट से ओके गुड़ ठीक है यह लीजिए अब हम हमारी पिक एक्स बना सकते हैं त्यार हो गई है है नहीं बापैस में ड्लेदा और पैतें को कि स्टबस मिल मिलाई ऐ बक्सहें और सैंटीपीड हम बैबन गाये मैं वर्सeli वाले जंगता हैं बॉक्स चलिए सांटीपीड खाके देखते हैं कि वेल फेड नाइस इसे प्रोटीन मिलता है आपको यह देखिए यह प्रोटीन है प्रोटीन डेफिशेंसी नहीं होनी चाहिए आपको इसलिए अगर आप चाहते हैं तो आप बग्स खा सकते हैं के तो हमारी यह भी डिस्ट्रॉइ हो चुकिए तो हमें क्या करना है अब स्मेल चरीव हो रही हमारी हमें कोवल स्टोन चाहिए थे इसलिए मैंने पिक बनाई थी हमें सैग मिल बनाना है चलिए इसकी थोड़ी ड्यूरेबलिटी ठीक है हमारी पिकक्स की और मुझे यहां पर क्योंकि शीप पिग्स नहीं दिख रहे हैं क्योंकि यहां पर वुल्फ का पैक है एक पूरा और वो किसी को भी आसपस भटकने नहीं देता है उनका शिकार कर लेता है यह देखा अपने बलर एफेक्ट जब आप पानी के अंदर जाते हैं तो और जब निकलते हैं कम आउन हम सैग मिल बनाना है हमें सैग मिल ही है न उसका राम के इतनी काफी होगी शायद कि मेरे पास दो और रखे हुए है यह शायद ग्रनाइट है रेड ग्रनाइट यस इस मेरे पास दो और रखे हुए है हमें मिल बनानी है देखें मिल के लिए हमें चाहिए है कबल स्टोन और वन गियर हो तो गया ना रखें यप हमारी सैग मिल कंप्लीट हो चुकी है और यह क्या काम आती मुझे नहीं मालूब तो इसे हम लगाते हैं यहीं पर क्वेस्ट कंप्लीटेड मिल स्टोन यहां पर और इसके उपर आपको लगाना रहता है हैंड क्रैंक यह लग क्या है और आप इसको कर सकते हैं वो शिप तो यह हमारी मिल चाले हो गई है ओके हमारी मिल कंप्लीट हो गई है यह है वाटर स्ट्रेणर बनाना है भंब को वाटर स्ट्रेणर क्या है एड़ नूव इस गेटिंग रावंड इस इस दे आटलिस फार्म लाइफ मॉटल्स ओके तो हमारी सैग मिल भी बन गई है थोड़ा सा मुझे हम लगाना है वहां पर वह देखे हमारी जो फसल हमने लगाई है कैसी ग्रो कर रही है अल्राइट अभी फुली ग्रों नहीं हुए शायद एक और बीज लगा देते हैं इसमें से जोनके वो नाइस है आपको हैंप वीट सीट से ज्यादा असानी से मिल जाता है तो हमने लगा दी अब हमें जाना पड़ेगा एक्स्प्लोरिंग का क्योंकि हमें चाहिए और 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 अम इसमें डालेंगे तब ही हमें मिलेगा कुछ ना कुछ तो हम काम करते हैं हमारे पास जो चीजें हमेरे काम की नहीं है उसे रख देते हैं और थोड़ी घूम कर आते ह है आसपास फ्लेंट हम रख लेते हैं फल ठीक है ग्रावल की जुरत अभी है नहीं क्ली की भी ब्रिक्ष की भी नहीं है ठीक है चलिए इसे भी यहाँ पर रखते हैं हमारी क्वेस्ट लॉग को ठीक है चलिए फ्रूट्स हम रास्ते में से तोड़ लेंगे को चीज थोड़ी सी हम टॉट्च टकले लिए तो एको चीज आपको दिखानी ते देखिए और वह उसमें चली गई है किसमें जो और से बहुत मुश्किल से मिलते हैं आपको बहुत ढूलना पढ़ते हैं अच्छी आयन की आयनोर की तो उसे आपको लेक्ट कर सकते हैं थोड़े से फल तोड़ लेता हूं मैंगोज स्वीट मैंगोज कुछ दिख रहा है क्या नीचे इस तरफ से जाते हैं मैं अहां पर टॉट्च लगा देता हूं ताकि और यहां पर ध्यान से जाना पड़ेगा सबसे अच्छी चीज इस में हाट्कोर मोड में है कि के इसमें आपको ढूना पड़ते हैं और के इस सबसे चीज जगह है अगर आपको और चाहिए तो मश्रूम और को चीज यह देखिए यह गिरती भी है कॉबल स्टोन्स फॉल होते हैं अगर आपने नीचे उसके कुछ लगा है वह वाट इस ताट स्पाइडी जॉम्बी वह मैं इसको अपने दूसरे हाथ में पकड़ लेता हूँ अधेट्स कुड़ मुझे वैपन बनाना ही पड़ेगा अब लगता है हम दूसरी केव ढूंडता है एक को चीज हम यह भी ध्यान में रखें कि हम यह से जादा दूर ना निकल पाएं होके यहाँ पर है नीचे केव कुछ नहीं है इधर थोड़ा और गहराई में जाना पड़ेगा हमें वो के वच्छी थी पर हमारे पास कुछ भी वैपन नहीं है अभी शौड हमारे पास है नहीं ताकि हम उन्हें मार सकें कि यहाँ पर दिख रहा है क्या मुझे नीचे जाना पर पड़ेगा लगता है एक रस्ता बनाता हूं मैं कि काफी लंबी है यह खाई वो नाइस ट्रिक स्टॉर्म ट्रिक्स्टर ब्लूम वो क्या है वाच्टाट कुछ चमकता हुआ तो नजर आ रहा है चलिए यहां से नीचे जाते हैं ट्रिक्ष्ट झाल झाल कुल है इधर वो क्या है मुझे समझ में नहीं आ रहे है जो भी है इंपोर्टेंट है और रात हुने आई है तो हम हमारे घर की तरफ निकलते हैं मुझे एक सौड की जरुरत पड़ेगी अब और एक शवल की भी है नाइस मुझे पॉर्टल में से पानी पीना पड़े थोड़ा कि डरी वाटर हमने देखा था वाटर को फ्रेश कैसे बनाते हैं इसमें फिल्टर वाटर तू चार कोल पीपर चाहिए हमें तो हमें थोड़े और अब वो लगाना पड़ेगा क्या कहते हैं से हम सूजाते हैं पर ले नो नियर्बाइ मॉन्स्टर गड़ ऑल्राइट तो मुझे लगानी है थोड़े से हैं इस शुगर केन घास पर लगा हुआ है देट्स नू मिला और कहीं दिख राएका शुगर केन क्योंकि हमें पेपर चाहिए और सेम फिल्टर वाटर बना सकते हैं नहीं दिख रहा है वो वुल्फी फस गया है बीच में इस तरफ भी नहीं है चलिए दो तो लगा दी है हमने मश्रूम भी मिले हैं हमें चलिए थोड़ी आगे तक जाके देख कर आते हैं कि हमारे आसपास है क्या कोई सा विलेज है तो बहुत ही हल्फूल रहेगा वह हमाले लिए अगर हमें विलेज मिलता है तो वेब मिला है वो देखिये वहाँ पर ए चिकन प्लेमाउथ रुखन नाइस हेलो देर फैदर इन्हें कैसे मैं आकर शित कर सकता हूं ताके मैं इन्हें अपने घर ले जा सको हमें चाहिए सीड मिल गया एक बाटल ठीक है एए नाइस कम आन अलम मी नहीं क्या चाहिए है तुमें पर दो हैं तो दिख्या है प्लेमाउथ रॉक अचीमें उन्वलाक्ट क्या चीमें था गिमी वन्मोर सीड हैंप सीड से अकरशित होती है के नहीं होगी शायद मिचे नहीं लगता बहुत सारी चिकन से हैंपर हैं हैं क्यों वंची सेड यस से नहीं रगुलर सीड चाहिए नहीं तो मिल यह वरी ट्रीट कर चाहिए झाहिड था नहीं घ़िए यह से फाल्लों कर रही हैं प्लेदिए नहीं कर रही है कहा है कर रही कर रही हमाराइजि् very good chicken regenfrom रुस्टर है उसका प्लेमाउथ रॉक रूस्टर economists इसका थेक्श्चर दिख हडम पत्थर में है कि दो चिकन सागाइज पाइस अर्व मेरे पिछे जाओ आजाओ आजाओ सब मेरे पीछे आओ ओके इन्हें वुल्फ से बचा के रखना पड़ेगा वह रहा है वुल्फ एक इसलिए सीधे सीधे मुझे फॉलो करते रहो इधर देखना भी मत ओके इधर खाई है और यहां पर एक वुल्फ है तुमारे तो लग गए समझे दोनों तरह देखों वहां पर एक वुल्फ खड़ा है और एक वुल्फ यहां पर खड़ा है दोनों चौकिदारी कर रहे हो बीच में खाई है कहां जाना है तुम दोनों को इसलिए चुप-चाब रहो और मेरे पीछे आओ आओ दोनों पर रहे प्लेस आप अर आएक और बहुत लंब है हमें भूम के जाना पड़ेगा था दोन गाइस बगाप आजा ओ आजाओ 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 इसको क्या होग अब हेलो है फर्स चुका है चले तुम्हें तो छोड़कर आता हूं मैं आजाओ जाओ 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 वह नहीं आपर है वह फर्स चुका है वहां पर डामिट कि यह हमला नहीं कर रहे हैं कि मैं फाल तो ही घपरा रहा है यह शायद शीप्स पर हमला करते हूं शीप्स और काउस पर कमाउन बॉई हम पहुंचने वाले हैं पहुंच गया है लगपक ओक तो एक रूस्टर तो आ गया हमारे पास अब तुम उपर से चलांग मार के ना जाओ इसलिए मैं इससे को कवर अप कर देता हूं अब तुम यहीं पर रहो ठीक है जब तक मैं तुम्हारे दोस्तों को लेकर आता हूं जो एक फस गया था बीच में कहां पर रह गया वह यह फसा हुआ है आपर देख लिया इसने चलो चलो आजाओ आजाओ मेरे पीछे पीछे क्हां टुम्हारे इसने तुम्हारे लिए ऩट वेफिव करेश से लिए आजी तो आपा हुआ करीछ बार्डब्हारे विए यह थे अहां गिए प्रूए कि डूंट किल माई रूस्टर कम आँ है तुमने क्या डॉप कर आई है फैदर नाइस अके कम इन अधर आजाओ ओके हमारे पास दो रूस्टर आगा है गट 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 अब यह फ्लाय करके तो नहीं जाएंगे न उपर से पता नहीं मोड में पता नहीं मुझे सब हार्ड गोर है इसलिए ओल्राइट गाइस तो हमने दो मुर्गे पकड़ के लिक रहा है वह कुदने की सोच रहा है पर गूद नहीं पाएगा मुझे लगता कूद पाएगा वहां से वह ओके तो हमने हमारी स्मेल्टरी बना ली है वो रही वहाँ पर एक सैग मिल भी बना है अब हमें ढूड़ना है और्स काफी सारा और्स और हमें चाहिए मेंली आयन ताकि हम उससे हमारे चो एडवांस टिंकर टूल्स हैं वह बना सके ताकि क्योंकि बहुत कमजोर है फ्लिंट वाले जो यूज आते नहीं इतने यूज आते हैं पर बहुत डूरेविलिटीन के बहुत कम है तो आप सभी से मिलूंगा मैं आपसे अगले भाग में अगर आपको यह सीरीज पसंद आ रही तो प्लीज लाइक बटन दबाना ना बुले और कमेंट सेक्शन में जाके मुझे जरूर बताएं कि आपको कैसी लग रही यह सीरीज और मैंने सीड बता दिया है व कि आपको कैसी बताएं कि आपको आपको का रिक बटना बटना खर ना बटना शूस्द़ को आपको आपको का अवा हन तो ओको पना दो आपको